इस दुनिया में कई घटनाएं ऐसी होती हैं, जिन पर आसानी से यकीन कर पाना मुश्किल हो जाता है यह मामला भी कुछ ऐसा ही है आपको जानकर हैरानी होगी की ब्रिटेन में एक कार की नंबर प्लेट जो न तो सोने की है और नहीं उसमें कोई डाइमंड जड़ा है इसके बावजूद खरीदार इसके 132 करोड रुपे तक देने को तयार है विक्री के लिए यह ओनलाइन अवेलेबल है जिस पर एफेक लिखा है यह सामान्य लाइसेंस प्लेट है एक रिपोर्ट की माने तो ब्रिटेन के अफचल खान नामक एक शक्स ने अपनी एफेक वैनिटी प्लेट के लिए ओनलाइन विग्यापन दिया जिसे खरीबने के लिए लोगों ने इतनी उची कीमत लगाई की दुनिया दंग रह गई फिलहल यह नमबब प्लेट शक्स की बुगाती वेरॉन कार पर लगी है आपकी जानकारी के लिए बता दे इस नमबब प्लेट की इतनी कीमत इसलिये लगाई जा रही है क्योंकि जो दो अक्षर एफ और एक इस पर अनकित है उसका मतलब फॉर्मूला वन है एक रिपोर्ट के मुताबिक खान ने इसी साल यह नमबब प्लेट 10.52 करोड रुपे में खरी दी थी लेकिन अब तक यह सपश्ट नहीं है कि उन्होंने इतनी मेहनी नमबब प्लेट क्यों खरी दी खान में इस नमबब प्लेट की कीमत कुछ तैकी है आप सोच रहे होंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है यह तो गाड़ी के ओनर के हाथ में नहीं बलकि आर्टियो ओफिस के हाथ में होता है भाईया दरसल यहां के कानून अलग है रिटेन के नागरिक अपनी लाइसेंस प्लेट के खुद मालिक होते हैं और उनकी विक्री या नीलामी के लिए विस्वतंत्र है सबसे मेहनी नमबब प्लेट एफेक नमबब प्लेट की कीमत 110 करोड रुपे रखी गई है लेकिन 20 फीसदी विट के साथ इसकी कुल कीमत 132 करोड रुपे से अधिक बैठेगी